हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल KV CLASSES पर। आज इसमें हम प्रतियोगिता दर्पण, जो हमारी मासिक, जो हमारी मंथली मैगजीन है, इसमें जो भी इम्पोर्टेंट Current Affairs है, दिसंबर की ये मैगजीन है और इसमें जो भी इम्पोर्टेंट Current Affairs हैं, वन लीनियर Current Affairs, उसको आज इसमें हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर अब तक आपने हमारे इस यूट्यूब चैनल को Subscribe नहीं किया है तो आप कर लीजिए। अगर आपको वीडियो पसंद आए लाइक और शेयर ज़रूर करें। चलिए टाइम वेस्ट ना करते हुए हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है जो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है Current Affairs का। राष्ट्रीय पुलिस स्मारक एवं संग्रहालय की स्थापना कहाँ की गई? देखिए अभी राष्ट्रीय पुलिस स्मारक और संग्रहालय की स्थापना की गई है, वो कहाँ पर की गई है? वो की गई है नई दिल्ली, तो नई दिल्ली में। देखिए जो हमारे प्रधानमंत्री हैं नरेंद्र मोदी, उन्होंने 21 अक्टूबर 2018 को नई दिल्ली में राष्ट्रीय पुलिस स्मारक एवं संग्रहालय का उद्घाटन किया। 21 अक्टूबर को प्रतिवर्ष लद्दाख में उन्नीस सौ उनसठ में चीनी सेना द्वारा शहीद किए गए सेंट्रल रिजर्व पुलिस के 10 सिपाहियों की याद में राष्ट्रीय पुलिस स्मरणोत्सव मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन? देखिए आप मुझे unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। जो भी रीजनिंग सेक्शन के जो टॉपिक्स हैं, क्रैश कोर्स हैं, वो मैंने सब unacademy पर डिस्कस किए हुए हैं। मेरा नाम है वैशाली जैन, मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप वहां से जाकर मुझे unacademy पर फॉलो कर सकते हैं। नेक्स्ट देखते हैं क्या है हमारा क्वेश्चन। किस नगर में दशहरा आयोजन के समय ट्रेन से कटकर लगभग इकसठ व्यक्तियों की मृत्यु हो गई? देखिए अभी दशहरा जब था, तब जब दशहरे के दिन रेलवे पटरियों के पास क्या हो रहा था, रावण का दहन हो रहा था और उसमें क्या हुआ, ट्रेन आ गई और उसमें इकसठ लोगों की मौत हो गई जब भगदड़ मची। कहाँ हुआ ये केस? ये केस हुआ है अमृतसर। कहाँ? अमृतसर में। देखिए 19 अक्टूबर 2018 को अमृतसर में रेलवे लाइन के किनारे हो रहे दशहरा उत्सव के समय पटरी पर लगभग 5000 व्यक्ति खड़े थे। अचानक ट्रेन आ जाने पर ट्रेन की चपेट में आ जाने से लगभग इकसठ लोगों की मौत हो गई और सैकड़ों घायल हो गए। आगे चलते हैं, क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। केरल के किस मंदिर में उच्चतम न्यायालय के महिलाओं को उच्चतम न्यायालय के महिलाओं के प्रवेश की अनुमति दिए जाने संबंधी निर्देश के बाद भी मंदिर प्रशासन द्वारा महिलाओं को प्रवेश नहीं दिया गया? देखिए केरल में कोई मंदिर है, वहां पर महिलाओं की जो प्रवेश की अनुमति नहीं थी, लेकिन उच्च न्यायालय ने उच्चतम न्यायालय ने कहा है कि वहां पर महिलाओं भी महिलाएं भी जा सकती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी महिलाओं को प्रवेश नहीं दिया गया। वो कौन सा मंदिर है? वो मंदिर है सबरीमाला अयप्पा मंदिर।
देखिए, सबरीमाला अयप्पा मंदिर में 10 से 50 वर्ष की आयु 50 वर्ष की आयु तक की महिलाओं का जो प्रवेश है वो वर्जित था। उच्चतम न्यायालय ने 28 सितंबर को एक निर्णय में सभी आयु की महिलाओं के प्रवेश के लिए उन, अनुमति दे दी थी, लेकिन जिसका पालन वहां नहीं होने दिया जा रहा है। आगे चलते हैं, क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन। विश्व में सर्वाधिक ऊंची एकता की मूर्ति की स्थापना कहाँ की गई? देखिए, हमें बताना है जो विश्व है वहां पे सबसे ऊंची मूर्ति की स्थापना की गई वो कहाँ की गई, और उसका आंसर है केवादिया। कहाँ पर की गई? केवादिया पर की गई, केवादिया में की गई। ये जो एकता की मूर्ति है ये किसकी है? सरदार वल्लभ भाई पटेल की। स्वतंत्र भारत की पहली केंद्रीय मंत्री परिषद में उप प्रधान उप प्रधानमंत्री एवं गृह मंत्री रहे सरदार वल्लभ भाई पटेल की एक सौ बयासी मीटर ऊंची लंबी प्रतिमा गुजरात में सरदार सरोवर बांध के पास केवादिया में स्थापित की गई है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार ने किस शहर का नाम बदलने का निर्णय अक्टूबर 2018 में लिया? देखिए, उत्तर प्रदेश सरकार क्या कर रही है, नाम चेंज कर रही है। इसी कड़ी में उन्होंने कौन से नाम अक्टूबर में किस जो शहर है उसका नाम बदलने का निर्णय लिया, वो लिया है इलाहाबाद का। देखिए, उत्तर प्रदेश की जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने अक्टूबर 2018 में इलाहाबाद का नाम बदलकर प्रयागराज करने का निर्णय लिया है। एक मान्यता के अनुसार प्राचीन नाम प्रयागराज का नाम इलाहाबाद मुगल सम्राट ने अकबर ने रखा था। आगे चलते हैं, क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। कर्नाटक सॉरी कर्नाटक राज्य के किस गांव को केंद्र की अंत्योदय योजना के अंतर्गत देश का सर्वाधिक विकसित गांव अक्टूबर 2018 में घोषित किया? देखिए, कर्नाटक राज्य है, उसका कोई गांव है, उसको कौन से गांव को केंद्र की अंत्योदय जो योजना है उसके अंतर्गत देश का सर्वाधिक विकसित गांव घोषित किया, वो गांव है कुलगोड़। कौन सा गांव है? कुलगोड़। कर्नाटक के बेलागावी जिले का गांव कुलगोड़ को केंद्रीय अंत्योदय योजना के अंतर्गत 100 में से चौरानवे स्कोर, स्कोर प्राप्त कर पहली रैंक प्राप्त हुई है। घटप्रभा नदी के किनारे बसे इस नगर, इस गांव को आधार संरचना, वित्तीय समावेशन, महिला सशक्तिकरण, स्वास्थ्य एवं शिक्षा आदि सैंतालीस पैरामीटर पर यह रैंक प्राप्त हुई है। ग्रामीण विकास मंत्रालय की रिपोर्ट के अनुसार बानवे से बानवे स्कोर प्राप्त कर श्री रामापुरम आंध्र प्रदेश, तेलापुरम तेलंगाना को दूसरा जो स्थान है वो प्राप्त हुआ है। आगे चलते हैं।
वाणिज्यिक पात्रता फोर्ब्स इंडिया की भारत के सर्वाधिक धनी धनी सौ व्यक्तियों की वर्ष 2018 की सूची में शीर्ष स्थान किसका है? किसका है? सौ व्यक्तियों में से शीर्ष स्थान किसका है? मुकेश अंबानी का। देखिए, रिलायंस इंडस्ट्री के मुकेश अंबानी की कुल संपत्ति सैंतालीस पॉइंट तीन अरब डॉलर्स फोर्ब्स इंडिया ने आकलित की। यह लगभग यह लगातार ग्यारहवां वर्ष है जब मुकेश अंबानी भारत के सर्वाधिक धनी व्यक्ति आकलित किए गए। दूसरे स्थान पर कौन रहे? विप्रो के अजीम प्रेमजी थे। आगे चलते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दक्षिण कोरिया के किस उच्च पुरस्कार को देने की घोषणा अक्टूबर 2018 में की गई थी? कौन सा था वो पुरस्कार? वो था सियोल शांति पुरस्कार 2018। देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को दक्षिण कोरिया के सियोल शांति पुरस्कार फाउंडेशन द्वारा आर्थिक वृद्धि, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एवं वैश्विक आर्थिक समृद्धि के लिए दिए गए योगदान हेतु सियोल शांति पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। आगे चलते हैं। उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री मुलायम सिंह यादव के भाई एवं अखिलेश यादव के चाचा शिवपाल ने अपना पार्ट किस पार्टी का गठन किया? देखिए, जो मुलायम सिंह यादव हैं, सपा सरकार के जो मुखिया हैं, और अखिलेश यादव के चाचा शिवपाल यादव ने, मतलब मुलायम सिंह यादव के भाई और अखिलेश के चाचा हैं शिवपाल यादव, उन्होंने किस पार्टी का गठन किया? प्रगतिशील समाजवादी पार्टी यानी लोहिया। जो शिवपाल यादव ने समाजवादी पार्टी से पृथक होकर समाजवादी सेक्युलर मोर्चा बनाने की घोषणा की थी। निर्वाचन आयोग ने उनकी पार्टी प्रगतिशील समाजवादी पार्टी यानी लोहिया को पंजीकृत किया है। दोनों पार्टियां साथ साथ काम करेंगी, इस आशय की घोषणा शिवपाल यादव ने की। नेक्स्ट देखते हैं क्या है क्वेश्चन। भारत की किस महिला पहलवान ने एक विश्व कुश्ती चैंपियनशिप में अक्टूबर 2018 में कांस्य पदक जीता? किस महिला पहलवान ने जीता? पूजा पूजा ढांडा। किसने? पूजा ढांडा ने बुडापेस्ट हैंग यानी हंगरी में आयोजित विश्व कुश्ती चैंपियन 2018 वर्ल्ड रेसलिंग चैंपियनशिप 2018 में 57 यानी सत्तावन किलोग्राम वर्ग में कांस्य पदक जीता। इनसे पूर्व अलका तोमर 2006 में, सीता फोगट व बबीता फोगट 2012 ने इस प्रतियोगिता में कांस्य पदक जीता था। आगे चलते हैं। विश्व आर्थिक मंच की वर्ष 2018 की ग्लोब ग्लोबल कंपिटी कंपिटिव सॉरी कंपिटिटिवनेस रिपोर्ट में भारत का कौन सा स्थान था? सॉरी कौन सा स्थान है? कौन सा स्थान है? अट्ठावनवा स्थान है। जिनेवा स्थित विश्व आर्थिक मंच की वर्ष 2018 की ग्लोबल कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट अक्टूबर 2018 में जारी की गई। इसमें 140 देशों के लिए प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक का आकलन किया गया, जिसमें जो भारत का स्थान है वो अट्ठावनवा है। अब तक हमने राष्ट्रीय यानी नेशनल Current Affairs को देखा, अब इसमें हम इंटरनेशनल Current Affairs को देखने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं क्या है हमारी इंटरनेशनल Current Affairs. यूरोप तथा जापान की अंतरिक्ष एजेंसियों द्वारा संयुक्त रूप से किस ग्रह का अध्ययन करने के लिए अंतरिक्ष यान अक्टूबर 2018 में प्रक्षेपित किया गया? 2018 में कब कौन सा किया गया? बुध, मतलब कौन से ग्रह का अध्ययन करने के लिए? बुध यानी मरकरी, बुध ग्रह का अध्ययन करने के लिए ये जो यान है वो प्रक्षेपित किया गया। यूरोपियन स्पेस एजेंसी और जापान एरोस्पेस एक्सप्लोरेशन एजेंसी द्वारा संयुक्त रूप से बेपी कोलंबो नामक अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष यान को फ्रेंच गुआना के कोरू केंद्र से 20 अक्टूबर को एरियन 5 रॉकेट द्वारा प्रक्षेपित किया गया। इसका नाम इटालियन वैज्ञानिक जिउसेपे बेबी बेपी कोलंबो के नाम पर रखा गया है। यह बुध ग्रह की कक्षा में रहकर उसका अध्ययन करेगा। आगे चलते हैं। विश्व का सर्वाधिक लंबा पुल कौन सा है जिसका उद्घाटन 23 अक्टूबर 2018 को किया गया? कौन सा है? हांगकांग मकाऊ जुजी ब्रिज। कौन सा? हांगकांग मकाऊ जुहई सॉरी जुहई ब्रिज। चीन को हांगकांग एवं मकाऊ से जोड़ने के लिए 55 किलोमीटर लंबे समुद्री पुल का उद्घाटन चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने 23 अक्टूबर 2000 23 अक्टूबर 2018 को चीन के जुहई पोर्ट पर किया। आगे चलते हैं। उत्तरी आयरलैंड की किस महिला लेखिका ने अपने उपन्यास मिल्कमैन के लिए मान बुकर पुरस्कार जीता? आ, मिल्क कौन सी लेखिका ने जीता? अन्ना बर्न्स। किसने? अन्ना बर्न्स ने। देखिए, उत्तरी आयरलैंड की उपन्यासकार अन्ना बर्न्स ने अपने उपन्यास मिल्कमैन के लिए मान बुकर पुरस्कार फिक्शन अक्टूबर 2018 में प्राप्त किया। इनका पहला उपन्यास नो बोनस बोन्स 2001 में प्रकाशित हुआ था। आगे चलते हैं। भारत एवं चीन का संयुक्त सेनाभ्यास का आयोजन दिसंबर 2018 में कहाँ संभावित है? कहाँ पर संभावित है? चेंगडू। कहाँ पर? चेंगडू। भारत और चीन के मध्य होने वाला वार्षिक सैन्य संयुक्ताभ्यास जो है हैंड इन हैंड का आयोजन कहाँ पर? चीन में चे, चेंगडू क्षेत्र में दिसंबर 2018 में प्रस्तावित है। पिछले वर्ष यह संयुक्ताभ्यास डोकलाम में तनाव के कारण स्थगित हो गया था। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप मुझे unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं, वहाँ पर मेरे रीजनिंग सेक्शन की जो टॉपिक वाइज कोर्सेज है वो अवेलेबल है, अभी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप वहाँ से मुझे फॉलो भी कर सकते हैं। सऊदी अरब का अमेरिका में रह रहा कौन सा पत्रकार जिसकी तुर्की में अक्टूबर 2018 में हत्या होने के कारण चर्चा में रहा? कौन सा पत्रकार था? Jamal Khashoggi. Jamal Khashoggi, Khashoggi sorry Khashoggi, Jamal Khashoggi. संयुक्त अरब का अमेरिका में रह रहा ये पत्रकार है। जमाल खागो खाशोगी सऊदी अरब के क्राउन प्रिंस एवं उनके सहयोगियों के आलोचक थे। 2 अक्टूबर 2018 को तुर्की में इस्तांबुल में स्थित सऊदी अरब के दूतावास में गए थे, जहां से वह जिंदा वापस नहीं आए। संदिग्ध परिस्थितियों में हुई हत्या के कारण वह विश्व के समाचारों में चर्चित रहे। आगे चलते हैं। भारत व जापान का संयुक्त नौसैनिक अभ्यास किस नाम से अक्टूबर 2018 में संपन्न हुआ? किस नाम से? जीमैक्स। कौन सा नाम? जीमैक्स। भारत व जापान की नौसेनाओं का तीसरा द्विपक्षीय संयुक्त अभ्यास जीमैक्स 7 से 14 अक्टूबर 2018 को विशाखापट्टनम यानी आंध्र प्रदेश के समुद्री तट पर संपन्न हुआ। नेक्स्ट है, एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 45वीं हैट्रिक अक्टूबर 2018 में किसने बनाई? और इसका आंसर है इमरान ताहिर। दक्षिण अफ्रीका के क्रिकेट खिलाड़ी इमरान ताहिर ने ब्लूम फाउंटेन में जिम्बाब्वे के विरुद्ध खेलते हुए 3 अक्टूबर 2018 को अपनी लगातार 3 गेंदों पर 3 खिलाड़ियों को आउट कर हैट्रिक बनाई। इमरान ताहिर एक दिवसीय क्रिकेट में हैट्रिक बनाने वाले 40वें गेंदबाज हैं। आगे चलते हैं। वर्ष 2018 का नोबेल शांति पुरस्कार किस महिला व पुरुष को संयुक्त रूप से दिया गया? किसे मिला? डेनिस मुकवेज और नादिया मुराद। इन दोनों को क्या संयुक्त रूप से नोबेल पुरस्कार से पुरस्कृत किया गया? नोबेल शांति पुरस्कार से। शांति का नोबेल पुरस्कार इराक की मानवाधिकार कार्यकर्ता नादिया मुराद एवं कांगो के मानवाधिकार कार्यकर्ता एवं समाज सेवी डेनिस मुकवेज को यौन हिंसा को युद्ध के हथियार के रूप में प्रयोग करने के विरुद्ध प्रयास करने के लिए दिया गया है। आगे चलते हैं। वर्ष 2018 के ग्रीष्मकालीन युवा ओलंपिक तीसरे खेल अक्टूबर 2018 में कहाँ आयोजित किए गए? और ये कहाँ आयोजित किए गए थे? ये किए गए थे ब्यूनस आयर्स यानी अर्जेंटीना में। ब्यूनस आयर्स अर्जेंटीना में ये आयोजित किए गए थे। रूस ब्यूनस आयर्स 2018 युवा ओलंपिक खेलों में उनतीस स्वर्ण पदक सहित कुल उनसठ यानी 59 पदक जीतकर पदक तालिका में शीर्ष स्थान पर रहा। द्वितीय व तृतीय स्थान क्रमशः चीन व जापान का रहा। भारत ने तीन स्वर्ण, नौ रजत, एक कांस्य सहित कुल तेरह पदक जीतकर सत्रहवां स्थान पर रहा। और ये कहाँ आयोजित किए गए? ब्यूनस आयर्स में। आगे चलते हैं। वर्ष 2018 के एशियन पैरा गेम्स यानी तीसरे खेल अक्टूबर 2018 में कहाँ आयोजित किए गए? और ये आयोजित किए गए जकार्ता इंडोनेशिया में। कहाँ पर? जकार्ता इंडोनेशिया, यानी 6 से 13 अक्टूबर 2018 को जकार्ता में संपन्न एशियन पैरा गेम्स के कुल 319 पदक जीतकर भारत चीन ने शीर्ष स्थान प्राप्त किया। दक्षिण कोरिया व ईरान का जो क्रमशः द्वितीय व तृतीय स्थान रहा, कुल बहत्तर पदक जीतकर भारत का नौवां स्थान रहा। आगे देखते हैं, नाटो दो एन ए टी ओ का शीत युद्ध के बाद सबसे बड़ा सेनाभ्यास 25 अक्टूबर 2018 से किस नाम से प्रारंभ हुआ? और इसका जो हमारा करेक्ट आंसर है वो है Trident Juncture 18। Trident Juncture 18 North Atlantic Treaty Organisation NATO के सदस्य देशों का सेनाभ्यास ट्राइडेंट जंक्चर 18 नॉर्वे में 25 अक्टूबर से प्रारंभ हुआ, जो कि 23 नवंबर 2018 तक चलेगा। इसमें हमने दिसंबर की इंपॉर्टेंट Current Affairs को प्रतियोगिता दर्पण से कवर किया। इसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट Current Affairs हैं, ये हर एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो एसएससी हो, रेलवे हो, बैंक हो, कोई स्टेट लेवल का एग्जाम हो, यूपीएससी हो, बीपीएससी हो, एमपीएससी हो, सब के लिए इंपॉर्टेंट है। तो आप इसको ज़रूर देखिए। आप मुझे unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप unacademy learning app play store से Download करिए और यहाँ पर सर्च में लिखिए वैशाली जैन और मेरी प्रोफाइल खुलकर आएगी। ये रही मेरी प्रोफाइल और आप मुझे यहाँ से फॉलो भी कर सकते हैं। देखिए जो मेरे ऑल टाइम व्यूज़ हैं वो 28.9 थाउजेंड यानी अट्ठाईस हज़ार नौ सौ मेरे व्यूज़ हैं। 807 मेरे टोटल फॉलोअर्स हैं। मेरे 43 कोर्सेज अवेलेबल हैं। ये रीजनिंग सेक्शन की, स्पेशली रीजनिंग सेक्शन के जो मेरे कोर्सेज हैं वो जो एसएससी सीजीएल के लिए हैं वो आप देख सकते हैं। उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में जो भी इम्पोर्टेंट हम मेरे जो कोर्सेज हैं मिल जाएगा। कैलेंडर का मेरा एक कोर्स है, कोडिंग डिकोडिंग का फुल कोर्स है, एनालॉगी का है, टॉपिक वाइज है, ब्लड रिलेशन का है, आप देख सकते हैं। क्रैश कोर्स है रेलवे का, डिस्टेंस डायरेक्शन है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस हैं, बहुत सारे कोर्सेज अवेलेबल हैं मेरे, तो आप मुझे unacademy पर भी फॉलो कर सकते हैं। और आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आए तो इसको शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और ज़रूर देखिए। So thank you for watching, have a nice day.